आज के इस वीडियो में हम लोग B.Com Part 1 एग्जाम के Economics सब्जेक्ट के बहुत ही महत्वपूर्ण 40 ऑब्जेक्टिव सवाल को देखेंगे। पिछले वीडियो में हम लोगों ने Economics सब्जेक्ट के first chapter Nature and Scope of Economics के 35 बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव सवाल को देखे थे। इस वीडियो में आज हम लोग 35 से आगे और भी लगभग 35 या 40 ऑब्जेक्टिव सवाल को हम लोग देखेंगे। तो कह सकते हैं आज हमारा जो वीडियो है फर्स्ट चैप्टर से लगभग हम लोग आज 35 सीखेंगे और कल 35 हम लोग जान चुके हैं। तो टोटल हम लोग लगभग फर्स्ट चैप्टर से Economics के फर्स्ट चैप्टर से 70 ऑब्जेक्टिव सवाल को जान लिए। तो एग्जाम में इसी से आएगा, है ना। इस पच-, इस 70 सवाल जो होंगे ऑब्जेक्टिव, इसको आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, या जो याद नहीं होगा या जो पता नहीं होगा उसको नोट और याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो आज हम लोग का जो पहला सवाल है, Economics is studied in, Economics जो है मतलब अर्थशास्त्र में अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन ए ओनली मनी मतलब केवल धन का, option B money and people both मतलब धन और जन दोनों का, option C man and bird all the ways मनुष्य व पक्षी सभी के क्रियाओं का, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ this. तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी धन और जन मतलब मनी एंड पीपल बोथ दोनों का, ठीक है। सता-, सैंतीसवां सवाल क्या है, अर्थशास्त्र में किसका अध्ययन नहीं किया जाता है? Which is not studied in economics. Option A activities related to spending money, धन को व्यय करने से संबंधित क्रियाओं में। Option B contesting election to the legislative assembly by a political leader, राजनीतिक नेता द्वारा विधानसभा के लिए चुनाव लड़ने का। या option C activities related to production of money, धन के उत्पादन से संबंधित क्रियाओं का। या option D activities related to buying goods in the market, बाजार में वस्तु खरीदने संबंधित क्रियाओं का। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी जो है वो है ना Economics में स्टडी नहीं किए जाते हैं। अड़तीसवां सवाल क्या है, who said economics is the science of limited resources, किसका कथन है कि अर्थशास्त्र सीमित साधनों का विज्ञान है? Option A Robbins, option B Walker, option C Marshall या ऑप्शन डी सैमुअल्सन। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए रॉबिन्स। उनचालीसवां सवाल, who said economics is the science of wealth, किसका कथन है अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है? Option A Marshall, option B Walker, option C Adam Smith, option D Hicks. तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी एडम स्मिथ।
चालीसवां सवाल क्या है? Who said economics is the science of human welfare? किनका कथन है कि अर्थशास्त्र मानव कल्याण का विज्ञान है? Option A Walker, option B Marshall, option C J K Mehta या ऑप्शन डी हिक्स। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी मार्शल। इकतालीसवां सवाल, who said simple living high thought, मतलब यह किनका कथन है? सादा जीवन उच्च विचार। Option A J K Mehta, option B Walker, option C Hicks या ऑप्शन डी सैमुअल्सन। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए जे के मेहता। बयालीसवां सवाल, economics is primarily the study of, अर्थशास्त्र प्रारंभिक तौर पर अध्ययन है। ऑप्शन ए धन का मतलब वेल्थ, ऑप्शन बी मनुष्य का मैन का, ऑप्शन सी समाज का सोसाइटी का, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए धन का मतलब ऑफ वेल्थ। तैतालीसवां सवाल क्या है? Economics is the study of what is ordinary life, अर्थशास्त्र साधारण जीवन से किसका अध्ययन है? अर्थशास्त्र साधारण जीवन में किसका अध्ययन है? ऑप्शन ए धन का, ऑप्शन बी मानवीय क्रियाओं का, ऑप्शन सी समाज का, ऑप्शन डी व्यक्ति का। इंग्लिश में क्या है? Option A of money, option B of human activities, option C of society, option D of individual. तो इस सवाल का सही जवाब होगा option B of human activities, मानवीय क्रियाओं का। चवालीसवां सवाल क्या है? ह्यूमन नीड्स आर, मानवीय आवश्यकताएं हैं सीमित मतलब लिमिटेड, ऑप्शन बी असीमित अनलिमिटेड, ऑप्शन सी डिजायरेबल मतलब इन दोनों में सभी सीमित भी कह सकते हैं और असीमित भी, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा? मानव का जो आवश्यकताएं होती हैं वो क्या होते हैं? असीमित मतलब अनलिमिटेड, मतलब 45 का सिंपल सा समझ लीजिए ऑप्शन बी सही होगा अनलिमिटेड। छियालीसवां सवाल, हु क्रिटिसाइज्ड मार्शल्स डिफिनेशन। पैंतालीस छियालीसवां सवाल क्या है? हु क्रिटिसाइज्ड मार्शल्स डिफिनेशन, है ना, मार्शल्स की, मार्शल का परिभाषा, है ना, मार्शल की परिभाषा की आलोचना किसने की? ऑप्शन ए वाकर ने, option B Samuelson, option D Hicks या ऑप्शन डी रॉबिन्स। इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी रॉबिन्स। सैंतालीसवां सवाल, who criticise the definition given by Adam Smith. Adam Smith द्वारा दी गई परिभाषा की आलोचना किसने की? Option A Robbins, option B Marshall, option C Walker या ऑप्शन डी सैमुअल्सन। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी मार्शल। अड़तालीसवां सवाल, तो अकॉर्डिंग टू कल्याण।
अर्थशास्त्र है। According to Carlyle and Rux and Ruskin, Ruskin के economics is economics क्या है, फिर से अच्छे से समझ लीजिए। According to Carlyle and Ruskin economics is, Carlyle और रस्किन के अनुसार अर्थशास्त्र है सामाजिक विज्ञान सोशल साइंस, ऑप्शन बी गृहीत विज्ञान disgusting, disgusting science, disgusting science, disgusting science, या ऑप्शन सी आइडियलिस्टिक साइंस मतलब आदर्शवादी साइंस, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी डिस्कस्टिंग साइंस, गृहीत, गृहनीत साइंस। उनचासवां सवाल क्या है, who wrote the book principles of economics? Principles of economics पुस्तक किसने लिखी? Option A Adam Smith, option B Marshall, option C Robbins, option D इनमें कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी मार्शल। पचासवां सवाल, who wrote the book an inquiry into the nature and causes of nations? पचासवां सवाल क्या है, an inquiry into the nature and, and causes of nature of the the wealth of nation नामक पुस्तक के लेखक कौन है? An inquiry into the nature and causes of the wealth of nations. ठीक है, अच्छे से इस पुस्तक का नाम सुन लीजिए। An in inquiry into the nature and causes of the wealth of nations नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Option A Adam Smith, option B Robbins, option C Marshall, option D Walker. तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए एडम स्मिथ। इक्यावनवा सवाल, the subject matter of economics is, अर्थशास्त्र की विषय सामग्री है। Option A social actions of human beings, मानव की सामाजिक क्रिया। Option B election related actions of human being, मतलब मानव की चुनाव संबंधित क्रियाएँ। ऑप्शन सी मानव की नैतिक क्रियाएँ, moral actions of human being. या ऑप्शन डी सामाजिक, सामान्य एवं वास्तविक मन-, मनुष्य की आर्थिक क्रियाओं, economics activities of social, normal and real human beings. तो इस सवाल का सही जवाब होगा option D economics activities of social, normal and real human beings. इक्यावन का डी सही होगा। बावनवा सवाल, economics is only science, option B art and science, option C art and option D none. तो इस सवाल का सही जवाब होगा option B art and science बहुत, मतलब बावन का बी सही होगा, आर्ट एंड साइंस। ठीक है, तिरपनवा सवाल, who creates credit in economy? अर्थशास्त्र में साख का सृजन कौन करता है? ऑप्शन ए सरकार गवर्नमेंट, ऑप्शन बी भारतीय reserve bank reserve bank of India, option C commercial bank व्यावसायिक बैंक, या option D none of this. तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी व्यावसायिक बैंक मतलब कमर्शियल बैंक। 54 नंबर पे सवाल क्या है, हु सेड that, किसने कहा economics is sometimes and real science and sometime and ideal science. अर्थशास्त्र कभी वास्तविक विज्ञान होता है और कभी आदर्श विज्ञान। तो option A Marshall, option B Friedman, option C Keynes, option D कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी फ्रीडमैन। पचपनवा सवाल क्या है, निम्न अर्थशास्त्री में से कौन कल्याणवादी विचारधारा के नहीं है? मतलब who among the following economics does not belong to the welfare ideology? Option A J B Say, option B Marshall, option C Pigou या ऑप्शन डी कैनन। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए जे बी से। छप्पनवा सवाल क्या है, which of the following is not a central problem of the economy? निम्नलिखित में से कौन अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या नहीं है? ऑप्शन ए क्या उत्पादन हो, what should be the production. Option B विदेश व्यापार कैसे बढ़े, how is increase the foreign trade. Option C किस विधि से उत्पादन हो, by which method it should be produced. Option D किसके लिए उत्पादन हो, for whom it should be produced. इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी विदेश व्यापार कैसे बढ़े। संतावनवा सवाल, व्यष्टि अर्थशास्त्र अध्ययन है, micro economics is the study of. Option A national economic मतलब नेशनल इनकम मतलब राष्ट्रीय आय का, ऑप्शन बी नेशनल प्रोडक्शन राष्ट्रीय उत्पाद का, option C of a particular firm एक विशिष्ट फर्म का, या ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी एक विशिष्ट फर्म का। अंठावनवा सवाल, समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है? तो अंठावनवा सवाल क्या है, which of the following is studied under micro macro economics? Option A option A राष्ट्रीय आय nation national income, option B पूर्ण रोजगार फुल एम्प्लॉयमेंट, ऑप्शन सी कुल उत्पादन टोटल प्रोडक्शन, ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इस सवाल का सही जवाब होगा option D all of the above.
उनसठवां सवाल क्या है? आर्थिक क्रियाओं के अध्ययन के संदर्भ में अर्थशास्त्र को दो शाखाओं व्यष्टि और समष्टि में निम्नलिखित में से किसने, किस अर्थशास्त्री ने विभाजित किया? Which reference to the study of economics activities who divided economics into two branches, micro and macro among the following? Option A Marshall, option B Ricardo, option C Ragnar या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी रैगनर। साठवां सवाल, who said that economics is the science of money, किसने कहा अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है? Option A Marshall, option B Robbins, option C Adam Smith, option D J K Mehta. तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी एडम स्मिथ। इकसठवां सवाल, अर्थशास्त्र चयन का शास्त्र है, किसने कहा? Who said economics is the science of choice? Option A Hicks, option B Keynes, option C Robbins, option D Marshall. तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी रॉबिन्स। बासठवां सवाल क्या है? Who was the first to to use the word micro? Who was the first to use the micro, मतलब सबसे पहले माइक्रो शब्द का प्रयोग किसने किया? Option A Marshall, option B Boulding, option C Keynes या ऑप्शन डी रैगनर फ्रीस। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी रैगनर फ्रीस। तिरसठवां सवाल, according to whom economics is the science of human welfare, किसके अनुसार अर्थशास्त्र मानव कल्याण का विज्ञान है? ऑप्शन ए मार्शल का, प्रोफेसर मार्शल का, या ऑप्शन बी पॉल सैमुअल्सन का, ऑप्शन सी जे एस मिल या ऑप्शन डी एडम स्मिथ। तो इस सवाल का सही जवाब होगा मार्शल का। चौंसठवां सवाल क्या है? Economy can be classified into, अर्थशास्त्र को वर्गीकृत किया जा सकता है ऑप्शन ए पूंजीवादी के रूप में एज कैपिटलिस्ट, ऑप्शन बी समाजवादी के रूप में और मतलब a socialist as socialist, option C मिश्रित के रूप में एज मिक्स्ड, ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इस सवाल का सही जवाब होगा option D all of this, मतलब इनमें सभी। पैंसठवां सवाल क्या है? The central problem of the economy is, अर्थशास्त्र की केंद्रीय समस्या है।
है ना, कि पैंसठवां सवाल क्या है, the central problem of the economy is, the central problem of the economy is, option A what should be the production, option B who the goods, how the goods produced should be distributed, option C how to be produced, option D all of the above. इस सवाल का सही जवाब होगा option D all of these, all of the above मतलब सभी होगा। ठीक है, छियासठवां सवाल क्या है, एक समाजवादी अर्थव्यवस्था का मूल उद्देश्य होता है, the basic objective of a socialist economy is, option A official production मतलब आधिकारिक उत्पादन, ऑप्शन बी आर्थिक स्वतंत्रता इकोनॉमिक फ्रीडम, ऑप्शन बी मुनाफा फायदा प्रॉफिट, ऑप्शन डी अधिकतम लोक कल्याण मैक्सिमम पब्लिक वेलफेयर। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी मुनाफा। 67 नंबर सवाल पे क्या है, सड़सठवां सवाल क्या है, which of the following are the characteristics of a capitalist economy, पूंजीवादी अर्थशास्त्र या अर्थव्यवस्था की निम्न में से कौन सी विशेषताएं हैं? ऑप्शन ए प्राइवेट प्रॉपर्टी मतलब निजी संपत्ति, ऑप्शन बी आर्थिक स्वतंत्रता इकोनॉमिक फ्रीडम, या ऑप्शन सी कीमत, कीमत नियंत्रण प्राइस प्लांट, या ऑप्शन डी इनमें सभी। तो इस सवाल का सही जवाब होगा option D all of the above. अड़सठवां सवाल, समाजवादी अर्थव्यवस्था की निम्न में कौन सी विशेषताएं हैं? तो पहला ऑप्शन क्या है, social ownership, option B absence of economic freedom, option C secondary role of price, option D all of the above. तो इस सवाल का सही जवाब होगा option D all of the above. उनसठवां सवाल क्या है, which of the following are the characteristics of a mixed economy, option A coexistence of private and public property, option B economic freedom, option C limited competition, option D all of the above. इस सवाल का सही जवाब होगा option D all of the above. सत्तरवां सवाल क्या है, who is Adam Smith, father of history, father of economics, father of biology, father of geography. इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आप कमेंट कीजिएगा कि एडम स्मिथ कौन है। ठीक है, उम्मीद करते हैं ये सारा आपको अच्छा लगा होगा। तो आज के इस वीडियो में हम लोग B.Com Part 1 के Economics सब्जेक्ट के फर्स्ट चैप्टर, फर्स्ट चैप्टर के हम लोगों ने है ना बहुत ही महत्वपूर्ण 40 ऑब्जेक्टिव सवाल को देख लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग Economics जो सब्जेक्ट है इसका second chapter theory of demand, इसके करीब हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव सवाल करीब हम लोग कह सकते हैं कि हम्म, 70 या 80 ऑब्जेक्टिव सवाल को देखेंगे, है ना, दो वीडियो करके, ठीक है, क्योंकि एक वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा तो दो वीडियो करके हम लोग देखेंगे। तो वो पाने के लिए इसी तरह करके हम लोग Economics B.Com Part 1 के, है ना, सभी, अ, जो चैप्टर है, सभी चैप्टर के लगभग 70 80 90 ऑब्जेक्टिव सवाल को इंग्लिश और Hindi दोनों लैंग्वेज में बढ़िया से देखेंगे, जानेंगे, ठीक है। तो वो सब पाने के लिए, हमसे जुड़ने के लिए आप बस एक काम कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल भी बजा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आपको उसी वक्त मिल जाए। And thank you so much for watching this video, और सब्सक्राइब भी कर दीजिए।